Data cleaning and data analysis Excel के दो पावरफुल टूल्स हैं जिनको यूज़ करके आप डेटा से मैक्सिमम इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और इस इंफॉर्मेशन को यूज़ करके आप कोई भी डिसीज़न मेकिंग कर सकते हैं। डेटा को क्लीन करना और उसके बाद डेटा को एनालाइज करना, ये एक डेटा एनालाइस्ट एनालिस्ट का काम हो सकता है। अगर एक नॉर्मल आप एक्सेल यूज़र हैं तो आपको इन टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम दोनों ही टर्म्स को एक ही डेटा पे इम्प्लीमेंट करके समझेंगे इनमें क्या डिफरेंस है और एक्सेल में ये काम कैसे किया जाता है। मैं शालिनी स्वागत करती हूँ आपका Learnerz Academy में। वीडियो के एंड तक आप मेरे साथ बने रहें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे data cleaning की। जैसे आप यहाँ पे मेरे पास सेल्स डेटा देख पा रहे हैं, ऐसे डेटा जो होते हैं इनको हम अनक्लीन्ड डेटा बोलते हैं। मींस इस डेटा से आप कुछ भी आपको समझ में नहीं आएगा। एक ही रो के अंदर आपको पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन लिखी गई है। इसमें आपको प्रोडक्ट का नाम, क्वांटिटी, नेम, डेजिग्नेशन, आपके प्लेस, ज्वाइनिंग टाइम, तो इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको एक ही सेल में लिखी गई है। ऐसे डेटा से कोई भी आप डिसीज़न जो है वो नहीं ले पाते। तो फर्स्ट काम होता है कि आपको डेटा को क्लीन करना होता है। तो data cleaning जो है वो बहुत ही तरीक़ों से की जा सकती है, इनबिल्ट फंक्शंस को यूज़ करके की जा सकती है, डिफरेंट डिफरेंट टैब्स में जो ऑप्शंस होती हैं उनको यूज़ करके की जा सकती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हेल्प से data cleaning हो सकती है। तो डेटा क्लीन करने के बहुत मेथड्स हैं, ये डिपेंड करता है आपके डेटा पे, आपका डेटा किस तरह से है, किस तरह का डेटा आप देखना चाहते हैं, उसके अकॉर्डिंग आप डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स को अप्लाई करेंगे। इस वीडियो में हम एक्सेल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज़ करेंगे अपने डेटा को क्लीन करने के लिए। तो मेरी रिक्वायरमेंट बेसिकली क्या है यहाँ पे कि मुझे इन सब चीज़ों को अलग-अलग कॉलम्स में लेके आना। तो देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रोडक्ट के आगे हैश वन हैश टू करके एक नंबर दिखाई दे रहा है, तो मैं चाहती हूँ कि फर्स्ट रो में मेरे पास यही आए, तो मैं हैश वन, देन मैंने लिखा हैश टू। जैसे मैंने हैश टू लिखा तो आपने देखा कुछ यहाँ पे नंबर्स जो है वो ऑटोमेटिकली आ जाते हैं, तो हैश थ्री। तो ये बेसिकली जब ऑटोमेटिक आपको कुछ रिज़ल्ट एक्सेल शो करता है तो वो अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेस पे आपको रिज़ल्ट शो करता है। इस ऑप्शन को बोलते हैं फ्लैश फिल। तो मैं कंट्रोल ई यूज़ करूँगी। जैसे मैं कंट्रोल ई शॉर्टकट यूज़ किया तो ऑटोमेटिकली ये सारे नंबर्स आपके इस कॉलम में आ चुके हैं।
ये एक एक्सेल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फीचर है जो खुद डिटेक्ट करता है कि यूज़र क्या एंटर कर रहा है, उसके बेसिस में नेक्स्ट आपको रोज़ के अंदर भी उसी तरह का सिमिलर डेटा वो दे देता है। तो अगर आप मैनुअली इसको टाइप करेंगे तो बहुत ही टाइम लग जाएगा और इस फीचर की हेल्प से विद इन सेकेंड्स आपका जो डेटा है वो पूरे कॉलम में आ चुका है। सिमिलरली अब हमें यहाँ पे लिखना है प्रोडक्ट। तो पहले मैं यहाँ पे एक इसको सैंपल दूंगी, X Z A one two ten. तो देखिए मैं एंटर प्रेस करूँगी, साथ ही साथ ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से एक्सट्रैक्ट करके उसने यहाँ पे दिखा दी है। अब हम बढ़ेंगे अपने थर्ड जो कि है क्वांटिटी, फिफ्टीन एट। तो अभी ये साथ में अंजलि कुमार भी दिखा रहा है, तो हमें डेटा इस तरह नहीं लेके आना, तो इस तरह हमारा डेटा जो है वो गलत हो जाएगा। तो जब भी आपने फ्लैश फिल ऑप्शन को यूज़ करना है तो ध्यान रहे कि जो वो दिखा रहा है उसके अकॉर्डिंग आपने एंटर करना है या नहीं करना है डेटा, वो आपने बताना है इसको एक्सेल को। तो मैंने इतनी वैल्यू एंटर कर दी। अब मैं कंट्रोल ई प्रेस करूँगी तो अब उसको समझ में आ गया कि यहाँ पे हमें ये नेम साथ में नहीं दिखाना जैसे ये पहले दिखा रहा था, सिर्फ हमें ये जो वैल्यू है फिफ्टीन एट न्यूमेरिक वैल्यू है वही देनी है। तो हमें पहले दो तीन एंट्रीज़ इसको बताना ही होगी। जब एक बार इसको समझ में आ जाएगा कि आप यहाँ पे क्या डिस्प्ले करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली ये वो चीज़ यहाँ पे दिखाना शुरू कर देगा। अब हमें नेम लिखना है, तो मैं सबसे पहले प्रिया सिंह, और ध्यान रहे जो चीज़ें कैपिटल में है वो आपने कैपिटल में लिखनी है, जो स्मॉल में है स्मॉल में रहने देना। तो कम से कम तीन या चार एंट्रीज़ आप यहाँ पे करके देंगे। तो जैसे मैंने तीन एंट्रीज़ की, इसने डिटेक्ट कर दिया और मैंने एंटर प्रेस कर दिया, पूरी डिटेल यहाँ पे आ चुकी। नेक्स्ट है हमारा डेजिग्नेशन, जूनियर सेल्स एग्जीक्यूटिव। तो इस तरह से आप इसको बार बार डिफरेंट डिफरेंट कॉलम्स के लिए कमांड दोगे।
और लास्ट में हमारी ज्वाइनिंग डेट है twenty twenty four twenty twenty three और यहाँ कंट्रोल ई यूज़ करूँगी तो ये सारी डिटेल आ जाए। तो अब आपने इसको एक बार क्रॉस चेक करना है, कोई भी आप डेटा यहाँ से ले लीजिए और इसके जो पर्टिकुलर्स हैं वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो ये डेटा हमारा आ चुका है। अब हमें यहाँ पे लिखना है इनके कॉलम्स का नेम, उस सीरियल नंबर, ये है प्रोडक्ट, नेक्स्ट है आपकी क्वांटिटी, डेजिग्नेशन, लोकेशन, या आप सिटी लिख सकते हैं, एंड लास्ट है ज्वाइनिंग ईयर। अब इस रॉ डेटा की हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, हम इसको कर देते हैं डिलीट। तो ये डेटा हमारा आ चुका है, इस सभी को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल टी करेंगे और इसको टेबल फॉर्म में हम कन्वर्ट करेंगे। तो ये हमारा डेटा बिल्कुल क्लीन होके हमें मिल गया है। इसको बोला जाता है data cleaning. देखिए अब आपको बिल्कुल क्लियरली दिखाई दे रहा है कि this is the serial number, ये प्रोडक्ट है, इतनी क्वांटिटी है, ये नेम है, ये डेजिग्नेशन है, लोकेशन है और ये ज्वाइनिंग ईयर है। अब data cleaning का कंसेप्ट तो हमें समझ में आया। अब बात आती है data analysis की। एनालिसिस का मतलब ये होता है कि हमारा डेटा, अब जैसे मैंने आपसे पूछा कि कितनी क्वांटिटी सोल्ड हुई है, ये बताना है based upon the role and the city. Role मतलब जो डेजिग्नेशन है और सिटी जो लोकेशन है उसके अकॉर्डिंग हमारी कितनी कितनी क्वांटिटी जो है वो सोल्ड आउट हुई। तो जब हमें ऐसी इन्फॉर्मेशन बतानी होती है तो डेटा को हमें एनालाइज करना पड़ता है। तो data analysis का सबसे बेस्ट वे है पाइवट टेबल को क्रिएट करना। अब पाइवट टेबल कैसे क्रिएट होता है, आप डेटा में कहीं भी क्लिक कीजिए, इंसर्ट टैब में जाएं और यहाँ पे पाइवट टेबल पे क्लिक करें। अब ये आपसे पूछ रहा है कि जो पाइवट टेबल है वो आपने यहीं पे क्रिएट करना है या किसी नेक्स्ट शीट में करना है। तो हम एग्जिस्टिंग वर्कशीट में करेंगे और इसको यहाँ पे हम सेल बताएंगे, ये यहाँ पे कर लेते हैं और इसको करेंगे ओके। तो देखिए अभी एक लेआउट रेडी हुआ है पाइवट टेबल का, पूरा पाइवट टेबल रेडी नहीं हुआ है। तो अब हमें क्या करना है, बेस्ड अपॉन द ये डेजिग्नेशन एंड लोकेशन हमें टोटल क्वांटिटी जो है वो बतानी है। तो डेजिग्नेशन इसको आप डाल सकते हो रोज़ या कॉलम में, तो मैंने कॉलम वाइज बना दिया, आप रो वाइज भी बना सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है लोकेशन। लोकेशन मैंने डाल दिया रोज़ में, और जो आपकी क्वांटिटी है वो आएगी आपकी वैल्यू में। सो, ये है data analysis. अब हमें क्लियरली पता चल रहा है कि बैंगलोर में जूनियर सेल एग्जीक्यूटिव ने कितनी सेल की है, 482। सेल एग्जीक्यूटिव ने कितना किया है, 1272, और ये इन दोनों की टोटल सेल है। सिमिलरली चेन्नई में ये वैल्यूज़ है। तो इस तरह से हमारा डेटा को एनालाइज किया जाता है। Data analysis के बहुत सारे टूल्स हैं, आप चार्ट्स बना के भी इसको एनालाइज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे अपने पाइवट टेबल में क्लिक किया, ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगी पाइवट टेबल एनालाइज और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगी पाइवट चार्ट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे बहुत सारे चार्ट के ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो मैं बेसिकली अभी क्लस्टर्ड कॉलम चार्ट ही इंसर्ट करूँगी। तो जैसे मैंने इंसर्ट किया ये चार्ट हमारा यहाँ पे इंसर्ट हो गया है, तो हम यहाँ रख देंगे। यहाँ से भी आपको पता चल जाएगा कि कितनी क्वांटिटी जो है वो किस सिटी में और किस डेजिग्नेशन से जो है वो सेल हुई है। ब्लू कलर इंडिकेट कर रहा है जूनियर सेल एग्जीक्यूटिव को, ऑरेंज कलर सेल एग्जीक्यूटिव को, और जो ग्रे कलर है वो सीनियर सेल एग्जीक्यूटिव को। और एक्स एक्सिस पे आप देख पा रहे हैं ये आपके सिटीज़ का नेम है और ये वाई एक्सिस पे आपकी क्वांटिटी। तो इस तरह बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं आपके डेटा को एनालाइज करने के। Data analysis तभी हो पाता है जब आपका डेटा क्लीन होगा। तभी जनरली हम इन दोनों टर्म्स को बहुत ही जो है वो इम्पोर्टेंस देते हैं एक्सेल में। तो हर एक एक्सेल यूज़र को इन टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए और कैसे data cleaning एंड कैसे data analysis होता है तो इसके बारे में भी आपको पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। और इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आपको चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ जाकर आप data cleaning and data analysis सीख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो ट्यूटोरियल आपको अच्छा लगा, बेनिफिट आपको मिला, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Keep supporting us.